बारत बनाम उस्टेलिया का पहला T20 मुकाबला कैन्बरा के मैदान में खेला गया, ये मुकाबला नहीं जनाब महा मुकाबला था और इस महा मुकाबले में टीम इंडिया पर लग रहा है धोके बाजी का आरोब, जी हाँ आप सई चुन रहे हैं हलंकि मुकाबला टीम इंडिया ने जीता है लेकिन इस मैच के दुरान एक बहुत बड़ा विवाद खड़ा हो गया है आकिर विवाद किस बात को लेकर है ये बात का अर्नुमान आपको होगा रवींदर जड़े जा और युजवेंदर चहल को लेकर एक बहुत बड़ा विवाद हुआ है और इस विवाद को लेकर हर कोई है अगर आप भी सुनेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे और आप ये जानेंगे कि आकिर इस धोकेबाजी के आरोप में कितनी सचाई है और क्या है पूरा मामला लेकिन वीडियो में आगे बनने से पहले अगर आप भी भारत की जीत से खुस है तो वीडियो को कर दो दिल से लाइक और चैनल को कर दो अभी के अभी सब्सक्राइब नाम नीची कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताना अब दरसल दोस्तों पूरा मामला क्या है मामला रवींदर जड़ेजा और युजवेंदर चहल को लेकर है और अश्टिले कप्तान और एलन फिंच ने तो मैच के दोरान ये एक बहुत बड़ा ड्रामा कड़ा कर दिया और म पारी की बदोलत तो बारत एक संबान जनक स्कोर तक पहुंचा लेकिन इस पारी की दोरान रवींदर जड़ेजा की मास पेशियों में खीजा हुआ और जिसकी वज़े से वो बल्ले बाजी नहीं कर पा रहे थे बावजूद इसकी भी उन्होंने मेडिकल ट्रेटमेंट ले और फिर वापस बॉलिंग की टाइम रवींदर जड़ेजा मैदान पे आते ही नहीं है और उनकी जगह युजवेंदर चहल को लाया जाता है अब सवाल टीम इंडिया के लिए ये था कि अगर रवींदर जड़ेजा बॉलिंग नहीं करा रहे थे तो उनकी जगह किन को तो टीम इंडिया के लिए मुश्किला करी होंगी लेकिन इंडिया के लिए फायदा ये हुआ कि रवींदर जड़ेजा जगह युजवेंदर चहल को अतार दिया गया अब जड़ेजा ने बैटिंग कर दी चहल अपनी बॉलिंग मेस पहल में शुरुवाद में दो बड़ी स्टिविन स्मित को भी आउट किया अब ऐसे में सवाल ये उठा कि चहल को क्यों मैदान में लाया गया जब वो प्लेइंग 11 का हिसा नहीं था इस बात को लेकर सोसल मेडिया की पूर्वा इंगलिस कप्तान माइकल वॉन ने अपनी बात रखी उन्होंने इस सारे उसान में भारतब टीम पर थोके कारोप लगाया वो ने लगा कोई डारेक्टर या फीजियो जड़ेजा के कंसक्सन के लिए मैदान पर टेस्ट नहीं करने आया इसके बाद ऐसा लगा जैसे उनके पैर में कुछ हुआ और फिर वो मैच के बाहर चले गया और उनकी जगत दूसरा खि की जिनका नाम टॉम मूडी है उन्होंने कहा कि मुझे जड़ेजा और चैल को सब्सिटूट खिलाडी के तौर पर खिलाने से कोई आतराज नहीं है कोई परिशानी नहीं है मुझे परिशानी इस बात से है कि जब जड़ेजा को हेलमेट पर चोट लगी तो कोई डारेक्ट पर ऐसा सोचते हैं तो देखो अगर आप जड़ेजा को प्लेइंग 11 का हिस्सा रखते हैं तो चैल ने जैसी गयान बाजी करी वो जड़ेजा कर नहीं पाते शायद अब ऐसा नहीं है कि ना मुम्किन है जड़ेजा करी नहीं पाते लेकिन थोड़ा डिफिकल्ट रहता और अगर चैली ही प्लेइंग 11 का हिस्सा होते तो जड़ेजा की तरह वो बैटिंग नहीं कर पाते हैं तो अब ऐसे में दोनों हाथ में तो लड़ू हो गया और इसी को लेकर तो यह आरोप लग रहे हैं अब इस आरोप की बारे में आपका क्या सोचना है तो दोस्तों एक निय अब सोचते हैं अब यहाँ पर क्या भारत की ओपर धोकेबाज का रोप सही साबी तो नहीं दोस्तों ऐसा बिलकुल गलत है यह धोकेबाजी का अरोप अब क्यूं गलत है क्योंकि यह क्रिकेट के रूल के अंतरगत आता है मैच रैफरी ने खुद इजाज़त दिये चैल को मैदान पर लाने की और सब कुछ रूल की मताबित हुआ है तो फिर ये कैसे धोका हो सकता है